हमारे श्रोतागण, मैं आज आप लोगों को प्रदूषण के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। जैसा कि आप सब लोगों को जानकारी है कि प्रदूषण चार प्रकार के होते हैं। वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण। तो आज हम चर्चा करेंगे केवल यहाँ पर वायु प्रदूषण के बारे में। हमारे वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा 21 परसेंट के लगभग पाई जाती है, लेकिन आज औद्योगिकरण, डीजल, पेट्रोल, कल कारखाने, कई प्रकार की वात्या भट्टी चल रही हैं, कचड़े घरों के आसपास फेंके जा रहे हैं, गोबर, कंडा, कई प्रकार के कोयले, पेट्रोल, सिगरेट जलाए जा रहे हैं और इनको संतुलित करने के लिए वानस्पतिक अर्थात पेड़ पौधे इनको नियंत्रित करते हैं। किंतु आज के समय में पेड़ पौधे भारी मात्रा में कट रहे हैं और प्रदूषण बढ़ता जा रहा है। कई प्रकार के इथेन, मीथेन, ब्यूटेन गैसें बनाई जा रही हैं व्यापारिक मात्रा में और शहर के अलावा गांवों में भी इनका प्रयोग काफ़ी मात्रा में होने लगा है। लेकिन वायु प्रदूषण में जो ऑक्सीजन की मात्रा पाई जाती है वह कम हो रही है और प्रदूषण बढ़ने से कई प्रकार के श्वसन रोग पैदा हो रहे हैं और ये श्वसन रोग के माध्यम से हमारे जो रेड सेल्स कोशिकाएं होती हैं, इनको ये वायु प्रदूषण डैमेज करते हैं, जिससे इंसान, हर व्यक्ति लगभग थका थका रहता है, काम करने का उसका मन नहीं लगता है और श्वास नली में सूजन के कारण मानसिक तनाव, काम ना करने की प्रवृत्ति पाई जाती है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए हमारे रीवा जिला के हनमना विकास खंड में श्री आर डी मिश्रा जी ने गहन चिंता व्यक्त की है और इसको सुधार करने के लिए अपने पूरे कर्मचारी, बीटीएम, एटीएम, ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी, इनके माध्यम से प्रगतिशील किसानों के द्वारा पेड़ पौधे लगाने में काफ़ी जोर दिया है और निर्देशित किया है कि ज़्यादा से ज़्यादा पौधे एक मार्च से पाँच मार्च तक लगाए जाएं। सभी वर्ग के कर्मचारियों ने कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए आश्वासन दिया है कि ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाए जाएंगे। इसी तरह यदि अन्य विकास खंडों में भी काफ़ी सक्रियता दिखाएंगे हनमना विकास खंड जैसे, तो भारी प्रगति होगी और दस हज़ार से पंद्रह हज़ार तक पौधे रोपित किए जा सकते हैं और यही पौधे चार पाँच साल में विकास करेंगे और ऑक्सीजन की मात्रा को संतुलित करेंगे, जिससे आगे आने वाली पीढ़ी ऑक्सीजन की कमी के दुष्परिणामों को न भोगे, स्वस्थ रहें और स्वच्छ रहें, उनका फेफड़ा दुरुस्त रहे। शेष वीडियो बड़ी होने के कारण हम अगले भाग में दूसरे प्रदूषणों के बारे में जानकारी देंगे।